Sharjah T ten dream eleven team, MGM versus PST dream eleven match prediction, Sharjah CBFS T ten dream eleven match prediction. तो दोस्तों Sharjah T10 टूर्नामेंट का पहला सेमीफाइनल मुकाबला mgm versus PST के बीच में एक बार फिर से Sharjah क्रिकेट स्टेडियम के विकेट पर खेला जाएगा। और यहाँ के विकेट के बारे में बात करें तो दोस्तों एक बैलेंस्ड विकेट रहता है, लेकिन जो एक्स्ट्रा सपोर्ट है वो बल्लेबाजों को लगातार मिल रहा है। कल दोस्तों दो क्वार्टर फाइनल मुकाबले हुए थे, उसमें आप देखोगे बीजी ने दोस्तों पहले बैट करते हुए दस ओवर में छियासी बनाए थे और पीएसटी ने दोस्तों नौ पॉइंट एक ओवर में मुकाबला चार विकेट से विन कर लिया था। यहाँ पर विकेट देखोगे दोस्तों तो एक बैलेंस सा नजर आया था, जहां पर गेंदबाजों को भी अच्छा सपोर्ट था, बल्लेबाजों ने भी दोस्तों ठीक ठाक बल्लेबाजी की। लेकिन कल लेट नाइट को जो चौथा क्वार्टर फाइनल मुकाबला हुआ वो एक हाई स्कोरिंग गेम रहा था। एफडीडी ने पहले बैट करते हुए दस ओवर में एक सौ तेईस रन बनाए थे और आप देखोगे दोस्तों एएलटी की टीम ने आठ पॉइंट एक ओवर में इतना बड़ा जो टारगेट है वो पाँच विकेट से विन कर लिया था। तो दोस्तों जो बल्लेबाज हैं वो भी यहाँ पर अच्छी खासी बल्लेबाजी कर रहे हैं। बाकी पिच को लेकर दोस्तों अगर मैच से पहले कोई अपडेट मिलेगी तो वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा हमारे टेलीग्राम में, और टेलीग्राम ज्वाइन करने के दो इंपॉर्टेंट लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं एमजीएम से। आप भी दोस्तों वीडियो को लाइक से स्टार्ट कर देना और प्लीज़ दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों एमजीएम की जो टीम है वो काफ़ी मजबूत और टूर्नामेंट की एक दावेदार टीम है। अब तक छः मुकाबले खेले हैं और छः के छः मुकाबले दोस्तों इन्होंने विन किए हैं। मोहम्मद हफीज़ काले में दोस्तों जब भी खेलते हैं टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हैं। परफॉर्म थोड़ा सा एवरेज रहा है, इकतीस फिर चौदह फिर जीरो फिर सोलह फिर जीरो फिर बयालीस, यानी दो बड़ी पारी खेली है। बाकी बीच के कुछ मैच में ये फ्लॉप रहे थे। मयंक चौधरी से दोस्तों तीन मैच में टीम ने ओपन करवाया है, एक में तेरह, एक में छत्तीस और लास्ट मैच में सोलह बनाए और पिछले दो मैच से लगातार ओपन कर रहे हैं। कई बार टीम इनको दोस्तों लो ऑर्डर में भी ला ले आती है। इसके बाद मोहम्मद हसन है दोस्तों, कई बार ओपन, कई बार वन डाउन, कई बार टू डाउन भी आ जाते हैं। बैटिंग के साथ परफॉर्मेंस देखोगे तो एक मैच में इकतालीस नाबाद किए थे और एक मैच में दस बनाए, बाकी दो तीन मैच में बिल्कुल फ्लॉप रहे थे। बॉलिंग में देखा जाए दोस्तों तो टीम ने सिर्फ दो बार इनसे बॉलिंग करवाई है। एक मैच में एक ओवर बारह रन जीरो विकेट था और लास्ट मैच में इन्होंने दो ओवर में आठ रन खर्च करके तीन विकेट निकाले। तो इनकी जो बॉलिंग होती है दोस्तों वो डाउटफुल रहती है, कई बार तो टीम बॉलिंग करवा लेती है, कई बार नहीं भी करवाती है। राहुल चोपड़ा टॉप ऑर्डर के एक ज़बरदस्त और अटैकिंग बल्लेबाज हैं। चार मैच में दोस्तों इनको परफॉर्म करने का मौका मिला, जिसमें इकहत्तर नाबाद, सत्ताईस और दोस्तों बत्तीस, ये इनकी दोस्तों ज़बरदस्त इनिंग रही है।
और दोस्तों जब भी बैटिंग में मौका मिलता है ज़बरदस्त परफॉर्म करते हैं, तो बिल्कुल एक पावर पिक रहने वाली है। वकास अली है दोस्तों, ज़्यादातर टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हैं, वन डाउन या टू डाउन आते हैं। और बैटिंग परफॉर्मेंस वकास अली की देखी जाए दोस्तों तो अड़तीस, सोलह, सोलह, आठ, दस ये इनका दोस्तों रिसेंट रहा है। कभी भी दोस्तों ये बड़ी इनिंग खेल सकते हैं, हिट और मिस टाइप वाले एक एग्रेसिव टाइप के बल्लेबाज हैं। नियाज खान है, बैटिंग से कुछ खास उम्मीदें इनसे नहीं रहती हैं, लेकिन बॉलिंग अच्छी खासी करवा लेते हैं। शुरू के चार मैचों में इन्होंने छः विकेट निकाले थे, लेकिन दोस्तों लास्ट के जो दो मैच थे नियाज खान के लिए वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब रहे, जहां पर इनको काफ़ी मार पड़ी और लास्ट के दोनों मैचेस के अंदर इनको कोई भी विकेट वगैरह नहीं मिला। आदिल मलिक है दोस्तों, बैटिंग में देखा जाए दोस्तों तो ज़्यादा मौके नहीं मिलते हैं, थोड़ा लेट ही आते हैं तो ज़्यादा उम्मीद नहीं रहती, लेकिन बॉलिंग अच्छी खासी कर रहे हैं। इस टूर्नामेंट के लास्ट के चार मैचेस के अंदर आदिल मलिक ने दोस्तों पाँच विकेट टीम को निकाल कर दिए हैं। फयाज है दोस्तों, मौका मिला है तो अच्छा परफॉर्म दिया है, सात नाबाद, अठारह नाबाद, चौदह नाबाद, लेकिन दोस्तों बैटिंग लेट आती है, कभी नंबर छः पर कभी नंबर सात पर, तो ज़्यादा पारी की उम्मीद नहीं रहती है। दानिश कुरैशी टीम के बेहतरीन और विकेट टेकर गेंदबाज हैं, लेकिन दोस्तों तीन मैच ऐसे थे जहां पर इन्होंने पांच विकेट निकाले, लेकिन तीन मैच ऐसे भी हुए हैं जहां पर इनको कोई भी विकेट है वो नहीं मिला है। इनके बाद दोस्तों सफ़ीउल्लाह नूर हैं, दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग करवाते हैं, दो मैचेस में इन्होंने दो और तीन करके पाँच विकेट निकाले और बाकी के दोस्तों तीन मैच ऐसे रहे हैं जहां पर इनको विकेट नहीं मिला। अटीजाज खान है, जब भी बॉलिंग करने का मौका मिला है दोस्तों अच्छा परफॉर्म करके दिया है, दो मैच में बॉलिंग की है, पांच विकेट निकाले हैं, लास्ट मैच में टीम ने बॉलिंग नहीं करवाई थी। वैसे दोस्तों अटीजाज खान है वो एक अच्छे पावर हिटर बल्लेबाज भी हैं, लेकिन इस टूर्नामेंट में अभी तक दोस्तों टीम ने इनको ज़्यादा परफॉर्म करने का मौका नहीं दिया है। बेंच के प्लेयर को लेकर दोस्तों अगर ये कोई चेंज वगैरह करेंगे तो उसकी अपडेट मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगा हमारे टेलीग्राम में। और टेलीग्राम ज्वाइन करने के दो इंपॉर्टेंट लिंक हैं वो दोस्तों आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो अभी दोस्तों पीएसटी के बारे में बात करते हैं। पीएसटी की टीम ने दोस्तों छः मुकाबले खेले हैं, छः मुकाबलों में से दोस्तों इन्होंने चार मुकाबले हैं वो विन किए हैं और दोस्तों दो मुकाबले हैं वो दोस्तों ये हार कराए हैं। वकास अहमद टीम के लिए लगातार ओपन कर रहे हैं, चौबीस, अठारह, जीरो और लास्ट मैच में आठ रन बनाए। रफीक जमन है, बैटिंग में दोस्तों ठीक ठाक बल्लेबाज हैं, पिछले तीन पारियों में पंद्रह, चौबीस और उन्नीस नाबाद किए, लेकिन दोस्तों बॉलिंग में ये एक पार्ट टाइम गेंदबाज है, कभी बॉलिंग करते हैं कभी नहीं करते हैं। छः मैच में से दोस्तों तीन मैचेस में इन्होंने बॉलिंग की, वहां पर दो विकेट निकाले, लेकिन तीन मैच ऐसे भी रहे जहां पर इनको बिल्कुल भी बॉलिंग करने का मौका है वो नहीं मिला। अमजद खान है दोस्तों, टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज हैं, ज़्यादातर वन डाउन बैटिंग करते हैं, पच्चीस, इकतीस, चौदह, आठ और लास्ट मैच में इन्होंने पंद्रह रन बनाए। अमजद गुल खान है, ज़्यादातर नंबर तीन या चार पर खेलते हैं, बैटिंग में दोस्तों अमजद गुल खान अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, साठ नाबाद, तैंतीस, तियालीस और लास्ट मैच में इक्कीस, हर मैच में अच्छा अच्छी बल्लेबाजी की। बॉलिंग में तो दोस्तों ये ज़्यादा कुछ खास नहीं करते, सिर्फ पार्ट टाइम गेंदबाज हैं।
अतीकुर रहमान हिट और मिस टाइप वाले बल्लेबाज हैं, कब रन बना दे और कब आउट हो जाए दोस्तों कुछ पता नहीं चलता है, लेकिन दोस्तों प्लेयर है वो ग्रैंड लीग में एक गेम चेंजर प्लेयर है जो कभी भी मैच को पढ़ सकता है। महबूब अली नंबर छः और सात पर खेलते हैं। बैटिंग में दोनों मैचेस में आठ आठ बनाए, बॉलिंग में पहले मैच में विकेट नहीं मिला था, लास्ट मैच में अच्छा प्रदर्शन किया, दो में मात्र पाँच रन खर्च किए और दो विकेट निकाले। रियाज कालिक है, बैटिंग दोस्तों लेट आती है, ज़्यादा उम्मीदें नहीं रहती, लेकिन बॉलिंग में कई बार अच्छे खासे विकेट निकाल जाते हैं। पाँच मैचेस में बॉलिंग की है, कभी एक ओवर डाला है तो कभी दो ओवर भी डाले हैं और दोस्तों अब तक पाँच विकेट ये बॉलिंग में निकाल चुके हैं, तो बॉलिंग के तौर पर एक अच्छी पिक बन सकती है। हजरत बिलाल टीम के मैन विकेट टेकर गेंदबाज हैं और अब तक दोस्तों खेले गए छः मैचेस के अंदर ये सात विकेट अपनी बॉलिंग में निकाल चुके हैं। असमात उल्ला चार मैच खेले, चारों मैचेस के अंदर दोस्तों इन्होंने दो दो ओवर बॉलिंग की और दोस्तों पाँच विकेट अब तक इन्होंने निकाल कर दिए हैं। इनके बाद मोहम्मद अरशद हैं, खेले गए पांच मैच में से तीन मैचेस के अंदर एक एक करके तीन विकेट और दो मैचेस में विकेट नहीं मिला। इरफान उल्लाह के बारे में बात करें तो पांच मैचेस के अंदर ये पांच विकेट निकाल चुके हैं, ये भी दोस्तों अच्छी खासी बॉलिंग करवा लेते हैं। मैचेस के प्लेयर को लेकर अगर कोई चेंज होगा तो वो दोस्तों मैं आपके साथ शेयर करूंगा हमारे टेलीग्राम चैनल में। और दोस्तों टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए दो लिंक है दोस्तों, वो आपको वीडियो के नीचे मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों अभी हम बात करते हैं डेमो टीम के बारे में। तो विकेट कीपिंग में देखोगे तो दोस्तों राहुल चोपड़ा को मैं ट्राई करके चल रहा हूं। आप चाहें तो दोस्तों सेफ होके मयंक चौधरी के साथ भी जा सकते हैं, लेकिन मयंक चौधरी पर दोस्तों इतना ज़्यादा मुझे भरोसा नहीं रहता है क्योंकि इनका बैटिंग ऑर्डर चेंज होता रहता है। तो सेफ पिक में मयंक चौधरी अच्छी पिक है, लेकिन मैं राहुल चोपड़ा को ट्राई करूँगा जो कि एक दोस्तों बेहतरीन अटैकिंग बल्लेबाज हैं, कभी भी बड़े रन लगा सकते हैं। अतीकुर रहमान है दोस्तों, ग्रैंड लीग में हमेशा एक टीम में ट्राई करके चलना, क्योंकि दोस्तों ये एक एग्रेसिव टाइप का बल्लेबाज है। पंद्रह बीस गेंदें खेल ली तो दोस्तों चालीस पैंतालीस रन आपको बना के दे सकता है, तो रिस्क की टीम में ज़रूर अवेलेबल रखना। बैटिंग डिपार्टमेंट में मोहम्मद हसन, अमजद गुल और दोस्तों मोहम्मद हफीज़ कालिम को मैं ट्राई करके चल रहा हूँ। इनके अलावा आप देखोगे दोस्तों वकास अली हैं, ये भी एक अच्छे प्लेयर हैं और शेप पिक भी रहेगी। आप चाहें तो दोस्तों हफीज़ कालिम को ड्रॉप करके वकास अली के साथ भी जा सकते हैं, लेकिन दोस्तों मैं हफीज़ कालिम को ट्राई करूँगा जो कि बड़े लेवल के प्लेयर हैं और मुकाबला भी दोस्तों सेमीफाइनल है, तो ज़रूर अच्छी उम्मीदें इनसे रहेगी। वकास अहमद है दोस्तों, रिस्की ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। बाकी नीचे के ऑप्शन में दोस्तों अमजद गुल है, इनको आप ग्रैंड लीग में लेकर जा सकते हैं। फयाज को ज़्यादा मौके वगैरह नहीं मिलते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में आदिल मलिक और रियाज कालिक को ट्राई कर रहा हूँ। नीचे से रफ़ीक जमन है दोस्तों, रिस्की ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। अटीजाज खान को दोस्तों अपनी एक ग्रैंड लीग में ट्राई करना और उस टीम में दोस्तों आप इनको कैप्टन बना देना और बाकी टीम से ड्रॉप कर देना, क्योंकि दोस्तों इनको अगर मौका मिला तो ये ज़रूर कुछ ना कुछ बड़ा कर सकते हैं, काफ़ी बड़े लेवल के प्लेयर हैं, तो कैप्टन ज़रूर बनाना ग्रैंड लीग में। ज़्यादा फिर दोस्तों रिस्की टीम है उनमें आप इनको ज़्यादा मत रखना, क्योंकि कभी मौका मिलता है कभी मौका नहीं मिलता है।
बॉलिंग डिपार्टमेंट में दोस्तों मैं mgm के ज़्यादा से ज़्यादा गेंदबाजों को ट्राई करके चलने वाला हूं, क्योंकि mgm की टीम है वो मजबूत टीम है। नियाज़ खान को मैंने रखा है, हज़रत बिलाल हैं, असमातुल्लाह को रखा है, सफ़ीउल्लाह नूर, दानिश कुरैशी, इनको मैं दोस्तों अपनी टीम में ट्राई कर रहा हूं। पीएचडी की ओर से दोस्तों महबूब अली भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। अगर पीएचडी की दोस्तों पहले बॉलिंग आती है तो उस कंडीशन में दोस्तों आप रियाज कालिक को अपनी टीम से ड्रॉप करके यहाँ से फिर महबूब अली को भी ट्राई करके चल सकते हैं। बाकी नीचे के ऑप्शन में दोस्तों इरफान उल्लाह हैं, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। मोहम्मद अरशद है दोस्तों, इनको कोई हाई रिस्क की ग्रैंड लीग में आप ट्राई करके चल सकते हैं। तो अभी के लिए दोस्तों ये जो आप स्क्रीन पर टीम देख रहे हैं ये हमारी एक डेमो टीम रहने वाली है। जो हमारी दोस्तों फाइनल टीम होगी वो पूरी तरह से टॉस पे डिपेंड करेगी और टॉस के बाद टीम में दोस्तों मैं जो भी चेंजेस वगैरह करूँगा उसकी जो अपडेट है वो मैं आपको प्रोवाइड करूँगा टेलीग्राम चैनल में। टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए दो इंपॉर्टेंट लिंक मैंने वीडियो के नीचे मेंशन किए, जहां से आप क्लिक करके सीधा हमारे साथ टेलीग्राम में जुड़ सकते हैं। बात कैप्टन और वाइस कैप्टन की करें उससे पहले दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है और वीडियो को आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ दोस्तों भाई की मेहनत के लिए, भाई को सपोर्ट करने के लिए वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों कैप्टन मैं यहाँ से बना रहा हूँ दोस्तों आदिल मलिक को, वाइस कैप्टन मैंने राहुल चोपड़ा को बनाया है। बाकी दोस्तों ये जो मैच रहेगा आपके लिए स्मॉल लीग के लिए काफ़ी रिस्की रहेगा। ये जो मेरी टीम है दोस्तों जिसे आप ग्रैंड लीग के अंदर लगा सकते हैं। और अदर कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में मैं बात करूं दोस्तों तो अदर कैप्टन वाइस कैप्टन में mgm के गेंदबाजों में आप दानिश कुरैशी को कैप्टन बना सकते हैं, नियाज़ खान को बना सकते हैं, एस नूर को ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं और पीएसटी की ओर से दोस्तों हज़रत बिलाल को आप यहाँ कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। बैटिंग डिपार्टमेंट में देखा जाए दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन की तो यहाँ से आप मोहम्मद हफीज़ कालिम हैं, इनको आप ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकते हैं। बाकी मेरी फाइनल कैप्टन वाइस कैप्टन और अपडेटेड टीम आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी। तब तक के लिए दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you friends, all the best.